सारन जिले के मशरक थाना क्षित्र के नवादा गाउं में पूर से चले आ रहे मुकदमा को उठाने को लेकर सुबह घर में घुस्मा बेटी के साथ बत्तमी जी करते हुए मारपीट की घटना प्रकाश में आया है घटना के बाद पीडिता अनू कुमारी ने पुलिस को लिखे तावेदन देकर सुरक्षा की गुहार लगाई है आवेदन में कहा गया है कि सुबह लाठी डंडा एवं भाला लेकर बिरिंद उझा अखिलेश उझा उझा उस वक्त कातिलाना हमला किये जब में दरवाजे पर जाडू लगा रही थी आवाज सुनकर घर से मा आशा देवी बचाने आई तो उनके साथ भी मारपीट करते हुए कपड़ा फार बेपर्द कर दिये लोग इन लोगों द्वारा मेरे साथ पूर से हमेशा बगत्तमी जी किया जाता है जिस कारण पढ़ाई भी छोड़ दिया है अब घर पर चड़कर जान मारने की धमकी देते हैं आवेदन मिलने के बाद पुलिस मामले की चानबीन में जुटी है वाई टनू कुमारी घायल पहले से केस हुआ है केस उठाने के बीवाद में ये लोग हमारे समार बिठतिया है और हमारे लड़की को आकर करवाजे फखाला से मार दिया हुए हम कानून के पास आते हैं तो भी गाली देते हैं ये कानून हमारा क्या कर लेगा ये तुनको जिंदा नहीं छोड़ेंगा अपलेस हो जा और विरंदर हो जा आपका नाम क्या हुआ है मेरा नाम आसा ते भी है